हाय एवरीवन, मैं हूं शेफाली गिरधरवाल और आप देख रहे हैं ConsultEase विद ClearTax. आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक प्रोविज़न जो है तो इनकम टैक्स का, बट GST के लिए भी थोड़ा रेलिवेंट हो सकता है। ये है 194R सेक्शन का नया TDS जो कि 1 जुलाई से एप्लीकेबल होने वाला है और ये एप्लीकेबल होगा इंसेंटिव्स पे जो अलग-अलग डीलर्स को या जो सेल्स एजेंट होते हैं उनको दिए जाते हैं। ये GST में भी काफ़ी कंट्रोवर्शियल एरिया रहा है, जब हम कोई इंसेंटिव, कोई गिफ्ट या कोई ऐसी चीज़ किसी पर्सन को देते हैं जो कि हमारे लिए सेल्स कर रहा है, तो उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट जनरली हमें अलाउड नहीं होता और उसको जो हम दे रहे हैं तो क्योंकि वो एक रिलेटेड पार्टी में आ जाता है तो उस पर हमारी टैक्सेबिलिटी बनती है। ये बहुत ही कंफ्यूजिंग एरिया है, इसमें कुछ एडवांस रूलिंग्स भी हैं तो उनके हिसाब से वो इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं देते। सेक्शन 17(5H इसको रिस्ट्रिक्ट करता है कि अगर आपने कोई चीज़ एज ए फ्री सैम्पल किसी को दी, लेकिन स्टिल लिटिगेटिव है क्योंकि जो चीज़ मैंने in course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस दी वो एक्चुअली कम्प्लीटली फ्री नहीं है। तो उसी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे अभी सेक्शन 194R किस किस पे एप्लीकेबिलिटी होगी और कैसे होगी। ये नया TDS है GST का। सबसे पहले इसका रेट कितना है, रेट है इसका 10%। देन अब ये एप्लीकेबल तो 1 जुलाई से है, तो क्या रेट्रोस्पेक्टिव एप्लीकेबिलिटी होगी इस साल के लिए? 20,000 रुपये से ज़्यादा की अमाउंट पे एप्लीकेबल होगा अगर 20,000 की एग्रीगेट वैल्यू है ड्यूरिंग द ईयर। तो 1 जुलाई के बाद जो ट्रांजैक्शन है उसमें 20,000 से ज़्यादा जो एग्रीगेट वैल्यू देखनी है उसको देखने के लिए तो हम लोग 1 अप्रैल से लेके और जो हमारा यहाँ तक का पीरियड है, जून तक का पीरियड है, उसको भी इंक्लूड करेंगे। लेकिन टैक्सेबिलिटी यानी कि TDS की जो लाइबिलिटी है वो सिर्फ उन्हीं ट्रांजैक्शंस पे आएगी जो हमारी 1 जुलाई के बाद होंगी। फॉर एग्जांपल, आपने अपने किसी डीलर को एक गिफ्ट दिया था 10,000 रुपीज़ का, आपने अप्रैल में दिया था, और 10,000 रुपीज़ का या 21,000 रुपीज़ का और इजी करने के लिए एक गिफ्ट है जो आप उसको अब मान लीजिए अगस्त में देंगे, तो अगस्त के अंदर तो आपने सिर्फ 10,000 का दिया जुलाई से लेके अगस्त तक, लेकिन एग्रीगेट हमें कब से देखना है, 1 अप्रैल से। और एप्लीकेबिलिटी किस पे होगी, सिर्फ उस 10,000 पे जो आपने बाद में दिया, जो पहले आप 10,000 का दे चुके हैं उस पर एप्लीकेबिलिटी नहीं होगी। फर्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व होगी आपकी। अब सवाल ये खड़ा होता है कि ये एप्लीकेबल होगा किस पे? ये एप्लीकेबल होगा जब आप कोई इंसेंटिव दे रहे हो कैश या काइंड में, किसको, उस पर्सन को जो आपका एम्प्लॉय नहीं है। ये ध्यान रखने वाली बात है। अगर हमारा एम्प्लॉय होता है तो हम पहले TDS काट लेते हैं सेक्शन 192 के अंदर, उसको कोई परक्यूजिट है तो उसकी टोटल सैलरी का पार्ट बना के, तो यहाँ पे कोई परक्यूजिट या कोई इंसेंटिव अगर आप अपने एम्प्लॉय को दे रहे हो तो उस पर एप्लीकेबल नहीं होगा। सिर्फ किस पे एप्लीकेबल होगा, जो अपने किसी थर्ड पार्टी को दिया है, किसी सेल्स एजेंट को दिया है, अपने किसी कस्टमर को दिया है, सिर्फ उस केस में एप्लीकेबल होगा। अच्छा, इस प्रोविज़न का मतलब क्या है, ये कैसे एप्लीकेबल होगा, इसके एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे मान लीजिए जो फार्मा कंपनीज होती हैं उनके जो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं उनको वो काफ़ी सारी चीज़ें गिफ्ट करते हैं, तो और एम आर्स भी फर्दर डॉक्टर्स को करते हैं। तो मान लीजिए हमारे एम आर हैं, उन सारे एम आर को मैंने एक एक लैपटॉप दिया गिफ्ट में, तो वो जो आपने लैपटॉप दिया उसका मान लीजिए जो प्राइस है वो 1 लाख रुपए का है, तो उस पर 10% आपको TDS डिपॉजिट कराना है। ये ध्यान रखना कि जनरली जब हम TDS डिपॉजिट कराते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको अब तक CBC ने भी शायद देखा नहीं है।
सीबीडीटी ने, सॉरी सीबीडीटी ने भी इसको नहीं देखा है। तो वो है कि जब हम लोग कैश में कुछ डिपॉजिट कराते हैं, मान लीजिए एक लाख रुपये आपको देने हैं तो मैं दस हज़ार का उसमें डिपॉजिट कराती हूँ, नब्बे हज़ार दे देती हूँ। लेकिन यहाँ पे जब मैं एक लाख की कोई चीज़ दे रही हूँ तो मैं जब टेन थाउजेंड डिपॉजिट और करा रही हूँ उसका टेन परसेंट, तो एक लाख दस हज़ार का टोटल इंसेंटिव आपको होता है। बट ये उस पर एप्लीकेबल नहीं होगा जो आपको इन टर्म्स ऑफ मनी दिया गया है। तो जो इन टर्म्स ऑफ मनी मैंने आपके टेन थाउजेंड रुपीज़ डिपॉजिट करवा दिए आपके अकाउंट के अंदर, वो घटे नहीं है ना आपकी जो पेबल था मेरा, उसमें से मैंने लेस तो की नहीं किसी भी तरीके से। तो जब आप उनके अदर अमाउंट पे TDS डिडक्ट करेंगे अगर कुछ बनती है तो उसमें आप टेन थाउजेंड को भी कंसिडर करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप जो कमीशन दे रहे थे अब तक, मान लीजिए जो आपका सेल्स एजेंट है उसको, तो कमीशन उसका दस लाख रुपए का बन रहा था पूरे साल भर का, तो आप दस लाख पे ऑब्वियसली उसको TDS काट के तब दे रहे होंगे। अब आपने क्या किया, दस लाख पे TDS काट लिया, वो अलग चीज़ हो गई। आपने उसको दो लाख रुपए का कुछ गिफ्ट भी दिया काइंड में, ठीक है, दो लाख रुपए का जो आपने उसको गिफ्ट दिया उसका टेन परसेंट यानी कि बीस हज़ार रुपये आपने उसका TDS डिपॉजिट करा दिया। अब अगर एक तरीके से देखा जाए तो आप उसको दस लाख और बीस हज़ार रुपये और एडिशनल पे कर चुके हो, क्योंकि ये भी आपने उसके अकाउंट में डिपॉजिट कराया ना और डिडक्ट किया नहीं उसके पेबल में से, तो आपका जो दूसरे वाला TDS कटेगा वो कायदे में उस फुल अमाउंट पे कटना चाहिए, क्योंकि आपने उसको कंप्लीट इंसेंटिव जो है वो दो लाख ये, बीस लाख ये और बीस हज़ार ये जो आपने उसके नाम से डिपॉजिट कराए हैं, क्योंकि वो डिपॉजिट उसका था एक्चुअली आपका नहीं था। तो ये यहाँ पे कंसिडरेबल है कि हम इसको अकाउंटिंग में किस तरीके से टेकअप करेंगे और इस पर TDS जो है अलग से वो भी हमारा फिर एडिशनल कटेगा। अच्छा, अब आएगा किस तरह की ट्रांजेक्शन पे, जब आपने कोई फ्री गिफ्ट दिया है, किसी ने सेल्स टारगेट अचीव कर लिया हो इसलिए दिया, कोई आपका कुछ नंबर ऑफ ईयर्स कंप्लीट कर चुका हो आपकी कंपनी से जुड़े जुड़े इसलिए आपने दिया हो, क्वांटिटी डिस्काउंट्स जैसे होते हैं उसके लिए आपने दिया हो। तो दो तरीके होते हैं। एक तरीका ये होता है कि मैं आपको पहले डिस्काउंट लिख के बोल देती हूँ कि भाई आपको कैश डिस्काउंट मिलेगा, सिंपल मान लो। तो आपने सेल करने के टाइम पे आए, आपने कहा ये दस लाख का है, तो आपने कहा कि नहीं एक लाख का डिस्काउंट तो मैंने नौ लाख का दे दिया, कुछ नहीं होगा इस केस में, ठीक है। फिर दूसरा सिनेरियो ये बनता है कि भाई मैंने आपको बोला कि जिस दिन तुम दस लाख क्वांटिटी पूरी कर लोगे तो अभी तो तुम्हारा प्राइस जैसे बीस रुपये है, लेकिन एक लाख क्वांटिटी मान लो कि तो उन्नीस रुपये हो जाएगा, दो लाख पे इतना हो जाएगा, तो दस लाख कर लिया तो दस रुपये हो जाएगा। तो ये क्या हो रहा है, परचेज प्राइस ही मैं रिड्यूस करती जा रही हूँ क्रेडिट नोट के थ्रू, बाद में हम उसको चेंज करते रहेंगे, तो परचेज प्राइस ही रिड्यूस कर दिया, इस केस में भी नहीं होगा क्योंकि अल्टीमेटली जो सामने वाले की परचेज है वो कम है तो प्रॉफिट उसका वैसे ही कंसिडर हो जाएगा, इस केस में भी नहीं होगा। ये किस केस में होता है, ये उस केस में होता है जहाँ पे मैं उसको नॉर्मल तरीके से रूट ही नहीं कर रही। तो आपने मान लीजिए दो लाख रुपए की सेल्स अचीव कर ली और मैंने कहा कि ठीक है तुम दो लाख रुपए की सेल्स अचीव करोगे, मैं आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का एक फ़ोन गिफ्ट करूँगी। अब यहाँ पे दिक्कत क्या हुई, ना तो आपकी परचेज प्राइस में से लेस हुआ, ना ये कहीं डिस्काउंट इनवॉइस के अंदर दिखा, ये तो मैंने आपको एडिशनल गिफ्ट एक ऐसे दे दिया जिसका किसी को एक तरीके से देखा जाए तो पता भी ना चले। तो उन्होंने क्या किया, इन्हीं ट्रांजेक्शन्स को कवर किया है जहाँ पे आप काइंड में कुछ दे रहे हो।
या फिर आप उसको अलग से मान लीजिए कोई गिफ्ट दे रहे हो तो वो वो जो आपका गिफ्ट है वो काइंड में मतलब सामान भी हो सकता है कुछ, और आप उसको कुछ सर्विस भी दे सकते हो। तो मान लीजिए आपने उसको एक टूर पैकेज दिया, आपने इंश्योरेंस कंपनी में बहुत देखा होगा ऐसा कि अपने इंश्योरेंस के टारगेट कुछ अचीव कर लिए तो आपको थाईलैंड का टूर फ्री करवाया उन्होंने, अपनी फैमिली को थाईलैंड का टूर फ्री करवाया, तो उस केस में आपको बेनिफिट देते हैं वो, तो उस पर भी वो कवर होगा, उस केस में भी आपको TDS उस पर डिडक्ट करना पड़ेगा टेन परसेंट के रेट से। और क्या कवर नहीं होगा इसमें, ये उस समय कवर नहीं होगा जब मान लीजिए आपको मैंने कोई कॉन्फ्रेंस या कोई इवेंट ऑर्गेनाइज कर रही है जो कंपनी है, और उस इवेंट का पर्पज़ है आपको प्रोडक्ट्स के बारे में बताना है, प्रोडक्ट्स के बारे में समझाना, अवेयर करना, सेल्स टेक्निक सिखाना या आपको एजुकेट करना, उस केस में एप्लीकेबल नहीं होगा। तो मान लीजिए मैंने मुंबई में होटल लीला के अंदर एक इवेंट किया और उसमें मेरे जितने भी सेल्स एजेंट थे सबको बुलाया और सबके आने जाने का रहने का मैंने अरेंज किया, उसमें उनको दो दिन रखा, तो इस केस में एप्लीकेबल नहीं होगा TDS क्योंकि वो एजुकेटिव पर्पज़ से है। ठीक है, किस केस में और एप्लीकेबल हो जाएगा, मान लीजिए मैंने आपको तो बुलाया ही और इवेंट की डेट के बाद भी मैंने आपको कहा कि चलो दो दिन तुम मुंबई घूम लो मेरी साइड से, अब फिर ये वही टूर पैकेज वाली इक्वलेंट बात हो गई, उस पर भी एप्लीकेबल होगा। मैंने आपको बोला कि चल भैया तुम आ तो रहे हो, एक काम करो भाभी और बच्चों को भी ले आओ, उनका भी मैंने रिम्बर्समेंट कर दिया, नहीं ये नहीं करना आपको, उनको एजुकेट नहीं, सिर्फ आपकी एजुकेशन की बात चल रही है, तो उस केस में भी रिम्बर्समेंट आपको कराना पड़ेगा। अच्छा, अगर उस केस में भी सॉरी TDS आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा। अच्छा, अब एक और सिनेरियो लेते हैं। एक और सिनेरियो मान लीजिए कि आप हो, आप एक कंपनी हो और आप मेरी सेल्स एजेंट हो, तो मैंने डायरेक्टली तुम्हें कुछ नहीं दिया, बट मैंने क्या किया तुम्हारे एम्प्लॉय को कुछ दे दिया, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में भी TDS डिडक्ट होगा। और किसका डिडक्ट होगा, कंपनी का। माना ही जाएगा कि कंपनी को आप दे रहे हो, यानी कि जो आपका सेल्स एजेंट है आप उसको दे रहे हो, भले आपने किसी थर्ड पर्सन को दिया, और उसके केस में TDS डिडक्ट आपको उसका करना पड़ेगा। तो ये 194R है जो कि एप्लीकेबल होगा फर्स्ट ऑफ जुलाई से। Pharma company, cement company, plywood industry, काफ़ी लोग इससे हिट होने वाले हैं जो जनरली सेल्स के लिए इंसेंटिवाइज करने की कोशिश करते हैं। इंश्योरेंस कंपनी इससे हिट होंगी जो इंसेंटिवाइज करते हैं, और वो इंसेंटिव वो लोग जनरली इन कैश नहीं देते या एक नॉर्मल ट्रांजेक्शन के थ्रू नहीं देते कि भाई इनवॉइस रेज करा के दे दिया, वो ऐसे ही दे देते कि हाँ चलो ठीक है ये रख लो, गिफ्ट रख लो, ठीक है। और क्या कहते हैं भाई, किसी को मोबाइल फ़ोन दे दिया, किसी को टीवी दे दिया। रियल इस्टेट वाले कई बार ऐसे करते हैं कि रियल इस्टेट में होता है कि अच्छा आपने पाँच या छः फ्लैट बेच दिए, वो कहते हैं यार कमीशन वमीशन छोड़ो, एक काम करो तुम एक फ्लैट रख लो, इनमें से छः छः फ्लैट बेच दो, एक रख लो। तो इस तरह की जो जितनी भी काइंड वाली ट्रांजेक्शन है उनको कवर करने का इसका पर्पज़ था। अब इसके जीएसटी एस्पेक्ट पे आ जाते हैं। इंसेंटिव्स जीएस में भी, जीएसटी में भी बहुत कॉम्प्लेक्स रहा है शुरू से, और एक बार तो सीबीआईसी ने ये भी सर्कुलर निकाल दिया था कि जो आप बाद में प्राइस रिडक्शन कर लेते हो कि भाई इतना अचीव होने की वजह से आपका इतना इतना आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, कह रहे इसको हम लोग एक अलग से कंसिडरेशन मानेंगे। बाद में उसको उन्होंने विड्रॉ कर लिया क्योंकि वो लीगली फिट बैठता नहीं था। तो जीएसटी के अंदर इसकी टैक्सेबिलिटी कॉम्प्लेक्स है, बट इनकम टैक्स के अंदर फिलहाल इस पर TDS कटना शुरू हो गई, यानी कि वो इसको एक फेयर ट्रांजेक्शन मान रहे हैं, वो अपनी तरफ से ये मान के चल रहे हैं कि आपने इसके लिए इनवॉइस रेज किया है नहीं किया, आपको इसके लिए TDS कटना है। अब इसमें हमारा कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए? कायदे में तो जो इस तरह की कंपनियां हैं उनको अपनी ट्रांजेक्शन्स को एक तरीके से रीड्राफ्ट करना चाहिए और जब आपको पे करना ही है TDS उस पर, तो इससे अच्छा ये है कि आप उस TDS के लिए उसको उस चीज़ के लिए प्रॉपर इनवॉइस ही रेज करवा लो कि भाई मेरी सर्विस के बदले मुझे काइंड में कुछ मिला है, तो वो जीएसटी में बहुत ईजिली रूटीन हो जाएगी। और उससे एक फ़ायदा होगा कि अगर आप उसको एक सर्विस का इनवॉइस बना दोगे ना कि हाँ मैंने आपको ये सर्विस दी और उसके बदले में आपने मुझे ये सामान दिया, राइट, तो वहाँ टैक्सेबिलिटी तो आएगी जीएसटी में, लेकिन इनपुट टैक्स क्रेडिट भी अवेलेबल हो जाएगा क्योंकि अब वो कंसिडरेशन के बदले होने वाली एक सप्लाई होगी, तो उसके परचेज का इनपुट टैक्स क्रेडिट भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। वरना क्या होती है कि इसकी टैक्सेबिलिटी तो फिर भी बन जाती है, लेकिन जो इनपुट टैक्स क्रेडिट है वो डिसअलाउ हो जाता है। तो इस तरह की जो गिफ्ट्स वाली चीज़ें हैं, अच्छा है कि इनको आप एक सर्विस के तरीके से रूटीन कर लो। वो चाहते नहीं कि आप लोगों को इंसेंटिवाइज करो, वो कह रहे हैं कि नहीं भैया जो है काम के हिसाब से करो, इंसेंटिवाइज इस, इस तरीके से नहीं कि सिर्फ गिफ्ट दे के आपने काम चला दिया और टैक्स को जो और टैक्स लॉज है उनको बाईपास करने की इस तरीके से कोशिश की। यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान रखने वाली है कि आपको ये चेक नहीं करना कि जो बायर है उसके हैंड्स में टैक्सेबल होगा या नहीं होगा। तो फॉर एग्जांपल अगर आपका जो बायर है, मतलब आपका जो कस्टमर जिसका हम लोग TDS डिडक्ट कर रहे हैं बेसिकली, अगर उसकी मान लीजिए दस हज़ार रुपये की इनकम है, तो भी अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा का उसको कोई सामान दोगे तो TDS आप उसका काटोगे, आपको तब भी डिडक्ट करना है। आप ये मत सोचो कि अच्छा नहीं उसके हैंड में तो टैक्सेबल ही नहीं होगी तो मेरे को डिडक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, तब भी आपको डिडक्ट करना पड़ेगा। अब वो उसका रिफंड ले या क्या करे वो उसकी बात है। और अगर उसके हैंड्स में टैक्सेबल है तो भी आपको टेन परसेंट ही डिडक्ट करना है। ऐसा नहीं कि टैक्सेबल है तो आप सोचो कि अच्छा अब तो ज़्यादा करूँ मैं थर्टी परसेंट रेट पे, नहीं, आपको टेन परसेंट पे डिडक्ट करना है। टैक्सेबल हो या ना हो उसको आपको देखना ही नहीं है, आपकी कोई लाइबिलिटी नहीं है उस चीज़ को चेक करने की। अच्छा, अभी एप्लीकेबल किस किस पे हो रहा है? कॉर्पोरेट, पार्टनरशिप फर्म, एलएलपीज, इन सब पे तो एप्लीकेबल है ही। सिर्फ कहाँ पे एक्सेप्शन है? इंडिविजुअल्स और एचयूएफ में, लेकिन सिर्फ तभी अगर उनकी जो एनुअल टर्नओवर है वो एक करोड़ रुपए बिजनेस के केस में और प्रोफेशन के केस में पचास लाख रुपए से कम है। अगर उससे ज़्यादा है तो उन पे भी TDS के प्रोविजन एप्लीकेबल हो जाते हैं, उनको भी नॉर्मल TDS काटना पड़ता है, तो ऑब्वियसली वो वैसे भी कंप्लाइंस करती हैं, तो उस केस में क्या होगा, उन पे भी एप्लीकेबल होगा, अदरवाइज उन पे एप्लीकेबल नहीं होगा इंडिविजुअल और एचयूएफ पे। तो आई होप ये प्रोविजंस आपके लिए यूज़फुल रहे होंगे। इसी के साथ ही वीडियो में क्लोज कर रही हूँ। Thank you so much.